A, B, C, इसाहिदार में एक लगू दो क्या स्थापना करते हैं एक कुल पुंजी का एक वटा चार, एक वटा फान समय के लिए P, कुल पुंजी का एक वटा तीन भाग, एक वटा चार समय के लिए C, सेश पुंजी पूरे समय के लिए तो कुल पुंजी दिया हुआ है, तो B का हिस्सा क्या होगा फ़ड़ा फास्ट कीजी आज नियम तो खतम कर दें, तब तो हम बर्ग दें ठीकते हैं पात्नर का नाम पहले चाहिए बिद्यार थी जी, A, B और C उसके बाद पुंजी चाहिए, पहला ने एक वटा चार पुंजी लगाया है तुसरे ने एक वटा तीन पुंजी लगाया है अग तिसरे ने सेश पुंजी तो सेश पुंजी कैसे निकालिएगा तो जब भी भीन के रूप में रहता है तो पूरा भाग एक का लाता है परतिसत के रूप में रहता है तो पूरा हंडिड का लाता है तो एक वटा चार भाग का मतलब पूरा एक जिसमें एक वटा चार ए न लगाया एक वटा तीन भी न लगाया अर्था से सी न लगाया तो ए एक मेंसे इन दोनों को घटा दिजिएगा तो भाई एक मेंसे एक वटा चार एक वटा तीन को घटाईएगा एलसियम आपको बारा आजाएगा आया ना तब कितना हो जाएगा पांच वटा पारा मेंसे विद्यार थी जी देखिएगा तीन और चार घट यानि पांच वटा आ पांच वटा उसी तरह समय की बात कर रहा है ए ने एक वटा पांच समय के लिए ती में बिद्यार्थी जी लगाया है एक वटा चार समय के लिए और सी में सेश समय के लिए तो एक में से आप जल्दी से एक वटा पांच और एक वटा चार को घटाईएगा कि गारवटा आप दीज, जानि सी का समय हो जाएगा हम लोग के लिए गारवटा आप दीज, अब जितना जल्द हो रेशियो हल कर लिजे, आपका काम हो जाएगा, कितना जल्द हो रेशियो हम लोग को हल कर लिजे, LCM जल्दी देख लिजिएगा कितना से ले लें किया चलिए पांच से इकट रहा पांच और दी जल्दी देखिए बारह अभी भी LCM लगता साथ ही आ जाए साथ लाने के लिए बीस को कैसे गुना आती आठ लाने के लिए बीद्यार्थी जी बारह को कैसे गुना आप पांच आभी साथ से कटेगा जी चलिए कोई पतने हम लिख दिये तो अब फिर से लौटेंगे थोड़ी को साथ से न गुना किये बारह चवर तालिस बारह पचे अर्थात हो जाएगा बारह तेश पच्पन तोटल लाब हम लोग का दिया हुआ अभी द्यार्थी जी जल्दी बोले सात्राजार सातुना सातासी से निकालना किनका पीटा हिस्सा कैसे गुना हमें लगता दू बार में कट रहा अर्थात हम लोग का अंसर चा बन जाना चाहिए तो हमें समस्या यह आए थी सबसे ज़्यादा समस्या ही ले लिया था कि पहले तो सेश पुझी निकालो सेश समय निकालो दोदोग अभीन का घटाओ बनाओ उसके वाद एर्सियम से गुना करो तो मैंने इसका एक उपाए ढूना उस उपाए को जरा एक वार आप देख लिजेगा हमने सोचा कि आजो रेशियो में पढ़ाए उसका यूज यहां क्यों नहीं करें ए ने लिगाया एक वटा चार पुझी भी ने लगाया एक वटा तीन पुझी इसलिए पुझी ऐसा मानिये जो चार और तीन से कट जाए तो चार और तीन से कटने वाली रासी बारा लाने के लिए यहां तीन यहां चार यहनी सेस बचेगा पाँच देखिएगा यहां सेस लिखना बिलकुल आसान उसी तरह समय का जिक्र कीजिएगा विद्यार्थी जी A का समय देखिएगा एक वटा पांच B का समय एक वटा अचार तो समय ऐसा मानिए जो पांच अचार से कट जाए तब बीस लाने के लिए यहाँ चार यहाँ पांच अज सेश हो जाएगा इक गार अब देखे रेशियो भी लिखना बिलकुल असान सा हो गया हाई ना अब टोटल का तुलना टोटल से 17,400 का तुलना जल्दी बोले ती का निकालना है 20 से गुना आर्थात हम लोग कहां सार हमें लगता इसमें आपकी अस्पीड चार गुना हो गया होगा हाई ना तो जब भी ऐसा रहे तो टोटल पुझी निकालने आगया टोटल समय भी मानने आगया बन जाएंगे next ए और बी ने पचास जार अरुनगी पुंज़ लगाई ऐ और बी ने विद्ध्यार्थी जी तो ए ने अपनी आधी पुझी निकाल ली तो पचास के आधा पचीस लिखने में कोई दिक्कात नहीं, अगर दिक्कात होता तो हम आगे भी आपको समझाते, अगले आट महिने के लिए, कितने महिने के लिए, क्या लोगों कोई समझ में आ गया, उसी समय बिद्धार थी जिबी ने एक तिहाई पुंजी बापस कर ली तो 45 का एक तिहाई जल्दी बोलिए पंदा बापस कर ली यानि तीस बच गया अगले कह मां के लिए और सी उसी समय कह रहा है सत्तर अजार रुप्य लगा कर सामिल हो गया अर्था कितने मां के लिए अब जितनी जल्दी हम लोग रेशियो लिख ले हम लोगों का काम हो जाएगा रेशियो लिखने आ जाएगा चार चार दुनी आठ चार चार दुनी आठ चार दुनी आठ चार दुनी आठ अब यहाँ देखिए 10 और 10 बीस यहाँ देखिए 12 नौ की कैस यहाँ देखिए 18 यहाँ टोटल लाब देखिए 414 विद्यार थी जी टोटल का तुलना टोटल से 69 हो रहा है क्या 69 यानि पूरे लगता है 6 वार में कट रहा है 70 गुने 6 420 होता है 6 वार किसका निकालना एका 20 से गुना 20 हक 20 से उस पे भी 00 छोड़ के आये थे हाँ या ना अर्थात हम लोग का अंसर कितना क्या पनाने आ जाएगा Next चिन किनी को कहीं दिक्कत हुआ जरूर बोलिएगा और पूछिएगा सर्मानिक जोतनी है तीन पार्टनरें बिद्यार थी जी मैंने A, B और C लिख डाला पुझे एक जगा लिखा एक वड़ा 6 भाग, एक वड़ा एक वड़ा 3 भाग इसलिए से पुझे मानिये जो चार तीन से कड़ जाए तच्छा यानि कि एक दू असेस पुझे तीन समय भी लिखा एक वड़ा 6 एक वड़ा 3 कितना माने तच्छे का एक वड़ा 6 एक वड़ा 3 दू अब पूरे समय लिखा हुआ तेज समय नहीं लिखा हुआ था अगर आप में सेज समय लिख दिया था इसका मतलब है आप रट्टू मल है रठिये नहीं अब टोटल लाब दिया हुआ 46 यहाँ टोटल अठारा चरबाए से किसका निकाल दा है से कुना ते दुनी 46 यहाँ चार दुनी 8 हजार ना क्योंकि हजार बजार को हम लोग छोड़ के आये थे अंसर देने आ गया पाट्नर का नाम बोली A B और C A B C A ने एक वटा चार पुझ बी ने एक वटा पाच पुझ यह सेस पुझे सीने तो चार पांच से कटने वाली रासी बी लाने के लिए पांच चार इगारा A ने एक वटा चार समय बी ने एक वटा पांच समय तो समय सामानिये जो चार पांच से कट जाए तेस लाने के लिए पांच चार आई पूरे समय लिखा हुआ है या नहीं अर्थात रेश्यों हो गया 25-16-220 टोटल लाब 78-130 का तुल ना जल्दी भुलिए तू कितना? 211 से निकालना किनका? 220 से गुनाम को लगता तीन बार में कट गया या 600 अंसर देने आ जाएंगे अगर आप घर बैठे कम पैसे में अपनी परीक्षा की अच्छी तयारी करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से स्टिडी ट्रेंड एप डाउनलोड करें